तो स्वागत है किसान भाइयों, भारत में सबसे ज़्यादा उत्पादन टेक्निक अमृत पॅटर्न में। किसान भाइयों, मैं दिनेश देशमुख, चौदह नवंबर 2022। आज हम चने में पहला स्प्रे कौन सा और कब लेना चाहिए उसके बारे में जानकारी लेंगे। अगर आप पहली बार इस चैनल पर तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए ताकि हर एक किसान को अमृत पॅटर्न टेक्निक के बारे में जानकारी मिले। बहुत से नए किसान हैं जिनको अमृत पॅटर्न TECHNOLOGY के बारे में अधिकतम जानकारी नहीं है, तो आप गूगल प्ले स्टोर पर जाके अमृत पॅटर्न ॲप डाउनलोड करके वहाँ पे हर एक क्रॉप की जानकारी आप ले सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं। किसान भाइयों, चने में पहला स्प्रे सबसे पहले कब लेना चाहिए इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। चने में पहला स्प्रे अच्छी तरह जर्मिनेशन होने के बाद 15 या 20 दिन के बाद आप कोरडवाहू क्षेत्र में ले सकते हैं। और बागायती जहाँ पे स्प्रिंकलर की पानी की व्यवस्था है वहाँ पे पहला स्प्रे 20 या 25 दिन के बाद लेना है। अगर आपके खेत में चने में ज़्यादा से ज़्यादा मर रोग का प्रादुर्भाव है तो आप 12 या 15 दिन के बाद पहला स्प्रे चने पे ले सकते हैं। इसके बाद चने में पहला स्प्रे लेते समय कौन-कौन सी दवाई लेना चाहिए इसके बारे में जानकारी लेंगे। किसान भाइयों, अगर आपके खेत में, अगर आपने कोरडवाहू क्षेत्र में चने की बुआई पेरनी की है और वहाँ पे चने की अच्छी तरह से ग्रोथ, तो वहाँ पे आप टॉनिक या विद्रावक खत ले सकते हैं, जैसे कि इसाबियन 80 मिली प्रति 15 या 20 लीटर पंप के लिए लेना है। इसके साथ हमें एमामैक्टिन 10 ग्राम प्रति 15 या 20 लीटर पंप के लिए लेना है।
किसान भाइयों, शुरुआत में चने में सबसे ज़्यादा हमें मरोड़ का प्रादुर्भाव दिखाई देता है। अगर आपके खेत में पहला स्प्रे लेते समय चने में मरोड़ का प्रादुर्भाव अधिकतम यानी 40 या 50 परसेंट है तो आप पहला स्प्रे लेते समय कस्टोडिया 30 एम एल प्रति 15 या 20 लीटर पंप के लिए ले सकते हैं। और अगर आपके खेत में मरोड़ का प्रादुर्भाव कम है यानी 20-25 परसेंट है तो आप रोको 30 ग्राम या साफ पाउडर 30 ग्राम, ये दोनों में से एक ले सकते हैं। तो किसान भाई, इस तरह हमें चने में पहला स्प्रे लेते समय दवाई लेनी है। सबसे पहले हमें इमामैक्टिन 10 ग्राम प्रति 15-20 लीटर पंप के लिए लेना है। अगर आपके खेत में चने में अच्छी तरह ग्रोथ नहीं हो रही है तो वहाँ पे आप इसाबियान 80 मिली 15-20 लीटर पंप के लिए ले सकते हैं। इसके बाद हमें थायमेथोक्साज़ोल पच्चीस परसेंट दस ग्राम लेना है। और अगर आपके खेत में मरोड़ का प्रादुर्भाव अधिकतम है तो वहाँ पे कस्टोडिया 30 एम एल प्रति 15 या 20 लीटर पंप के लिए ले सकते हैं। और अगर आपके खेत में बुरशी या मरोड़ का प्रादुर्भाव कम है तो रोको 30 ग्राम या साफ पाउडर 30 ग्राम, ये दोनों में से एक आप ले सकते हैं। तो किसान भाई, इस तरह हमें चने पे पहला स्प्रे लेना है। इसके बाद दूसरा स्प्रे कौन सा करना चाहिए, तीसरा स्प्रे कौन सा करना चाहिए और चौथा स्प्रे कौन सा करना चाहिए, इसकी पूरी जानकारी आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगी। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप अमृत पॅटर्न ॲप डाउनलोड करके वहाँ पूरी चने की जानकारी ले सकते हैं। तो ऐसे ही जानकारी के लिए देखते रहिए अमृत पॅटर्न यूट्यूब चैनल। नमस्कार।